Assalamualaikum students, Task 8th के युनिर मैट्स के युनिर नमबर 1 की exercise नमबर 1.2 का part नमबर 3 हम solve कर रहे हैं क्योंकि हम part नमबर 1 और 2 आज़ी कर चुके हैं, स्कूल में ही आपका question number 3 है show that if A set is equal to ABC and B set is equal to B, D, F and C set के members हैं A, F, C ठीक है, हमें proof करना है जी, A union bracket B intersection C bracket is equal to bracket, right hand side है A union B bracket intersection bracket A union C bracket, ठीक है, यह हमारा है distributive law of union over intersection इस law को proof करने के लिए हमने क्या करना है जी, इसमें हमारे पास 3 sets हैं A, B and C और 2 हमारे पास operations है, union भी कर रहे हैं हम और साथ में intersection भी कर रहे हैं तो जिस किसी set में आपको 3 sets मिलें और साथ में 2 operations हों तो वो आपका क्या कहलाता है यह set आपका law क्या कहलाएगा A, distributive law of union over intersection, ठीक है इसको हमने proof करना है इन 3 sets की मदद से left hand side हम पहले solve करेंगे A union bracket B intersection C bracket left hand side solve करने के लिए पहले में bracket वाला part solve करना है B intersection C हमने B का set लिखा, intersection का symbol और फिर हमने लिखना है C का set intersection means के हमारा set B और C में कौन से members common है देहान से देखिएं यहाँ पर हमारे दो एक ही member common है जो के दोनों sets में मौझूद है और वो हमने अपने अगले step में लिख लिया अब हमने remaining part left hand side का solve करना है A union bracket B intersection C bracket close is equal to पहले हमने A का set लिखना है और फिर हमने B intersection C जो अपना answer निकाला है वो लिखना है और दोनों को union करना है union का मतलब है कि A set के members और B intersection C जो हमने पहले उपर solve किया है उन सबको एक साथ इकठा लिख देना है ठीक है जी हमारा left hand side complete हो गया अब हम चलते हैं अपने right hand side की तरफ right hand side में हमारा पास bracket में दो sets आ रहे हैं A union B एक bracket और यहाँ पे A union C दूसरी bracket इन दोनों को हमने अलग लग solve करना है इनको solve करने के बाद हमने इन दोनों को intersect करना है यानि इन मेंसे common members को choose करना है सबसे पहले A union B, A का set लिखें then B का set लिखें और उन दोनों को हमने union करना है union means कि A और B के दोनों members को एक साथ लिख देना है यहाँ अब आपने यह खियाल लखना है कि कोई भी अब हमने जो A union B का answer निकाला हुआ है और यहाँ पर A union C को solve किया हुए उन दोनों को आपने एक साथ लिख देना है और उनके center में क्या हैगा intersection का symbol क्योंकि इन दोनों के दरम्यान में क्या operation हो रहा है intersection का यानि दोनों के दरम्यान में हमने common members को choose करना है कौन-कौन से members common है A common है B common है N C common है A, B, C and F लहाज़ा हम चलते हैं पहले अपने left hand side का answer की तरफ left hand side का answer क्या है A, B, C, F और यहाँ पर हमारे right hand side के भी कौन-कौन से members है A, B, C and F तो यहाँ पर proof हो गया कि left hand side is equal to right hand side that's it कौन-कौन-कौन कौन-कौन